नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने जा रहा हूं आप सभी के साथ जिसमें बोर्ड मीटिंग थी बोनस इशू को लेकर। कंपनी ने बोनस इशू भी करा बट रेशो रिवाइज होके दोबारा से आया, यानी पहले जो रेशो था वो अलग था एंड अभी जो कंपनी ने फाइनली रेशो जो डिसाइड करा है वो अलग है। तो कंपनी के बारे में मैं आपको बताऊंगा, एक केमिकल काउंटर है इनफैक्ट, और कंपनी ने बोनस अनाउंस करा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त, यानी आज के सेशन में। कंपनी ने कल के सेशन में भी बोनस अनाउंस करा था बट कल वाला नंबर कुछ और था एंड आज वाला नंबर कुछ और है। दोनों में डिस्कशन क्या है, दोनों में फर्क क्या है, वो भी आप सभी के साथ समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले सबसे पहले तो कल के सेशन में बीस अगस्त को कंपनी ने कहा, company consider and recommended issue of bonus equity share in the ratio of two new equity share for, for every one existing share, यानी कि हर एक शेयर पे आपको दो शेयर एज अ बोनस देगी कंपनी। लेकिन फाइनली अभी कंपनी ने करेक्ट करा है एंड क्या कहा है अब, company has corrected the ratio for bonus issue, उल्टा कर दीजिए बिल्कुल, यानी कि अब दो एग्जिस्टिंग शेयर्स पे एक Bonus Share मिलेगा आपको। तो इसी के बारे में बात करूंगा, बोनस से पहले क्या लेना चाहिए, क्या है स्टॉक की डिटेल्स एंड स्टॉक का नाम। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाएं ताकि मार्केट से जुड़ी हुई हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसको लाइक कर देना यार। दोस्तों सबसे पहले मैं स्टॉक का नाम बताता हूं, इंसेक्टिसाइड्स इंडिया लिमिटेड स्टॉक का नाम है एंड ये स्टॉक एक एग्रोकेमिकल सेक्टर से है। कंपनी कहीं ना कहीं काफी शानदार है एंड जब कंपनी ने अनाउंस करा कि हम बोनस इशू करने वाले हैं तो काफी बढ़िया जंप भी देखी आपने इस स्टॉक में। अगर मैं इस स्टॉक के बारे में थोड़ा सा आपको इसके प्राइस एक्शन के बारे में बताऊं तो लगभग वन जीरो वन थ्री के लेवल्स पे क्लोजिंग देखने को मिली है आपको फ्राइडे के सेशन में। एंड स्टॉक में अभी दो चार दिन पहले कोई वैसे मूवमेंट बड़ा आया नहीं है, लेकिन अगर तीन महीने में देखोगे स्टॉक को तो ये स्टॉक आपको चालीस परसेंट भागता हुआ दिखा है पिछले तीन महीने में। बहुत बड़े रिटर्न्स बनाए हैं दोस्तों, सात सौ रुपये से एक हजार रुपये के पार निकला है, फिफ्टी टू वीक हाई के ऑलमोस्ट पास है। फ्राइडे को वन जीरो फोर जीरो का हाई था एंड वन जीरो सिक्स सेवन का इसका फिफ्टी टू वीक हाई है, जो कि अभी रिसेंटली ही लगा है। छह महीने की बात करूं तो ये स्टॉक साठ परसेंट के रिटर्न दे चुका है। एक साल की बात करें तो फिर फोर्टी थ्री परसेंट के रिटर्न है। अगर थोड़ा बड़ा चार्ट करते हैं, दो साल के चार्ट्स देखते हैं तो दो साल में इस स्टॉक ने आपको हंड्रेड परसेंट के रिटर्न दिए हैं, लेकिन पांच साल में ये स्टॉक कुछ कमाल करते हुए नहीं दिखा, बत्तीस परसेंट के रिटर्न्स हैं। स्टॉक काफी तेज भागता है, फिर काफी तेज गिर जाता है, फिर दोबारा ऊपर आ जाता है। इस तरीके से कुछ स्टॉक की परफॉर्मेंस है। ओवरऑल देखें तो टू थाउजेंड सिक्स से सेवन से स्टॉक आया, वहां से देखें तो सेवनटीन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स बना के दे चुका है ये स्टॉक। इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। Insecticides India is into manufacturing of agrochemicals, technicals and formulations में बना, बनाती है and biological and household products. They cater to Indian market where they directly sell to end consumer and also uh, also sell technicals and formulations Formulation to the company who are in the business of formulations. They, they also export to 30 countries with more than 100 customer through registrations. तो कहीं ना कहीं 30 देशों में ये अपने प्रोडक्ट को बेचते हैं और 100 कस्टमर से 100 से ज़्यादा कस्टमर हैं इनके अपने रजिस्ट्रेशन के द्वारा। अब कंपनी के बारे में बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप मात्र 2070 करोड़ का, यानी एक छोटी कंपनी है। इसे आप मिड कैप भी कह सकते हैं, स्मॉल कैप भी कह सकते हैं। अगर इसका हाई देखेंगे तो 1095 का है ऑल, ऑल टाइम, एंड इसका लो देखेंगे तो 583 का है। स्टॉक का पी एटीन प्राइस, 18 के प्राइस टू अर्निंग पे है। बुक वैल्यू पर शेयर 425 रुपीस का, यानी उसके सामने अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट 2 टाइम से थोड़ा सा ज़्यादा कोई महंगा नहीं है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 16% का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 12.7% की। अगर देखें तो return on equity and return on capital employ मुझे कुछ ज़्यादा खास नहीं दिख रहा है। अब बात करता हूं इसकी खबर के बारे में। तो दोस्तों जिसके पास भी ये स्टॉक है, मैं बता दूं आपकी कंपनी ने बोनस अनाउंस करा है। अगर आपके पास 2 शेयर हैं तो एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा आपको। एंड हो सकता है आपके पास, अ, पहले वाली खबर हो तो आपको लगता होगा कि एक शेयर पे 2 शेयर मिलेंगे, तो मैं बता दूं कंपनी ने अपडेट दी है जहां पे कंपनी हर 2 शेयर पे एक शेयर देगी। फॉर एग्जांपल आपके पास 200 शेयर्स हैं तो कंपनी 100 शेयर और आपको एज अ बोनस देगी। होप आपको समझ में आ गई होगी न्यू अनाउंसमेंट जो हुई है कंपनी की तरफ से। अब कंपनी के थोड़े फाइनेंशियल्स देखते हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिट को देख लेता हूं मैं जरा। 2015 से देखता हूं, 2015 में 55 करोड़ का प्रॉफिट था, उसके बाद 16 में 39 करोड़ का रह गया, गिर गया। 17 में दोबारा से बढ़ा एंड 59 करोड़ का हुआ, 18 में 84 करोड़ एंड 19 में 122 करोड़ एंड 20 में काफी शार्प गिरावट 86 करोड़ पे, 21 में 93 करोड़ का एंड 22 में 107 करोड़ का। प्रॉफिट कहीं ना कहीं सस्टेनेबल नहीं है, ऊपर नीचे होता रहता है। प्रॉफिट तो सस्टेनेबल है बट ग्रोथ कहीं ना कहीं कांस्टेंट नहीं है, ऊपर नीचे हो रही है, कभी ऊपर कहीं नीचे। तो ठीक है, अच्छा है, बट ऐसा कुछ दिख नहीं रहा खास। शेयर होल्डिंग पैटर्न काफी इंप्रेसिव है दोस्तों, 72% प्रमोटर्स होल्ड करते हैं, एफ I I 6.66% होल्ड करते हैं, डी I I 10.98 यानी ऑलमोस्ट 11% एंड पब्लिक के पास 10% है, यानी कि बड़ा हिस्सा सारा का सारा बड़े लोगों के पास है। तो ये होगी मेरी वीडियो इंसेक्ट, Insecticides India Limited के ऊपर। होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.